तो फ्रेंड गुड मॉर्निंग। आज है 25 जून, तो चलिए देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। बारिश की बूंदें भले ही छोटी हो, लेकिन उसका लगातार बरसना ही बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है। वैसे ही छोटे-छोटे प्रयास भी ज़िंदगी में बड़ा परिवर्तन ला सकता है। जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, एक बहुत सारे लोग मिलेंगे आपको जो बोलेंगे कि अगर आप इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम आपको 15 घंटा पढ़ना होगा, 20 घंटा पढ़ना होगा। लेकिन मैं आपको बताती हूँ, 7 से 8 घंटे पढ़ के भी आप एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हो। लेकिन ज़रूरी क्या है? ज़रूरी है कंटिन्यूटी। जी हाँ, बिल्कुल, हर दिन थोड़ा-थोड़ा मेहनत करें, लेकिन पढ़ते रहें और करंट अफेयर ज़रूर रिवाइज़ करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं होमवर्क जो मैंने आपसे पूछा था, वर्ल्ड ओलंपिक्स डे कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं हम लोग 23 जून को। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस बार ओलंपिक भी हो रहा है 2021 टोक्यो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। देखिए, टोक्यो ओलंपिक जैसा कि मैंने आपको बताया था 2021 का टोक्यो में हो रहा है और ओलंपिक 23 जून को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि 1894 को पहली बार हम लोगों ने डिसाइड किया था कि ओलंपिक गेम स्टार्ट किया जाए। ये 12 कंट्री एक ओलंपिक कमेटी के अंतर्गत डिसीजन लिया था और 1986 में पहली बार ओलंपिक हुई थी, कहाँ? एथेंस, ग्रीस में। चलिए आगे बढ़ते हैं, करंट अफेयर्स सीरीज में आपका स्वागत है। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। Mission Karm Yogi, a 3 member task force is led by. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिशन कर्म योगी क्या है? एक 3 मेंबर टास्क फोर्स बनाया जा रहा है। ये एक प्रोग्राम है जिसके अंतर्गत जो भी ब्यूरोक्रेट है, यानी कि जो आईएएस, आईपीएस ऑफिसर्स बनते हैं, उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देने के लिए, ऑनलाइन मॉड्यूल को फॉलो करने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। क्योंकि कोविड का सिचुएशन है तो ऑफलाइन इतनी ज़्यादा ट्रेनिंग नहीं हो सकती, इसके लिए स्टार्ट किया गया है मिशन कर्म योगी। और एक 3 मेंबर टास्क फोर्स बनाया गया है जिसके चेयरमैन कौन सेलेक्ट हुए हैं? तो वो हुए हैं S T Shibulal. S T Shibulal कौन है? एक्चुअली ये इन्फोसिस के को फाउंडर हैं। ओके, तो इनका नाम याद रखें। क्या है नाम है इनका? इनका नाम है एस टी शिबूलाल। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए, मिशन कर्म योगी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम लाया गया था और इसके अंतर्गत जो सिविल सर्विस की जो तैयारी करते हैं उसके बाद निकल के वो ट्रेनिंग लेते हैं, उसी से रिलेटेड ये प्रोग्राम है। ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो सिविल सर्विस कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए स्टार्ट किया गया था और ये बेस्ड था रोल बेस्ड, रूल बेस्ड नहीं, रोल बेस्ड। ये क्या होता है? रूल बेस्ड का मतलब होता है कि किसी भी काम के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक रूल बना देते हैं, ठीक है, और रूल से काम करते हैं। लेकिन उसी काम को बहुत सारे लोग डिफरेंट डिफरेंट वे में करते हैं, तो एक ही काम होते हैं लेकिन डिफरेंट वे में होते हैं और दूसरे काम आपको पसंद आते हैं। जैसे आप खाना खाने जाते हो, बहुत सारे रेस्टोरेंट होते हैं, लेकिन कुछ रेस्टोरेंट का खाना आपको बहुत पसंद आता है। वही चावल होता है लेकिन वो वहाँ का अच्छा लगता है आपको, क्यों? क्योंकि उसका जो बनाने का तरीका है वो बहुत अच्छा है। बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पे बोला गया कि रूल बेस्ड नहीं होना चाहिए, रोल बेस्ड होना चाहिए। रोल का इंपॉर्टेंस समझना चाहिए एक आईएएस और आईपीएस ऑफिसर को। चलिए आगे बढ़ते हैं। On site and off site learning की बात की जा रही है तो इसमें फोकस किया जाएगा ऑन साइट लर्निंग पे। देखिए इस थ्री टास्क फोर्स में जो फैक्चुअल न्यूज़ है उसको ध्यान देते हैं। थ्री टास्क फोर्स में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसके जो हेड है, मैंने बताया आपको शिबूलाल, लेकिन उसके अलावा भी दो मेंबर हैं, वो कौन है? गोविंद अय्यर एंड पंकज बंसल। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Cricket team has won the ICC world cricket test championship 2021। अभी कौन से क्रिकेट टीम ने ICC world cricket test championship 2021 जीत लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कंट्री है न्यूजीलैंड। जी हाँ, न्यूजीलैंड ने ये कमाल दिखाया है और उसने पछाड़ा है इंडिया को। जी हाँ, न्यूजीलैंड ने जीता है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 और सेकंड और कह सकते हैं रनर अप इंडिया है उसमें। देखिए कैल जेमिसन कौन है? Kyle Jamieson player of the match select किए गए हैं, ये न्यूजीलैंड के खिलाड़ी हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। यूनियन मिनिस्ट्री ने अभी एक लॉन्च की है book my joys and sorrow as mother of a special child. ये बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, इसलिए यहाँ पे लाया गया है। वो यूनियन मिनिस्ट्री है, यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन ने ये किया है। उन्होंने इस बुक को अनवील किया है। क्या नाम है इस बुक का? माई जॉय एंड सॉरो। ये बुक लिखा गया है कृष्णा सक्सेना के द्वारा। कृष्णा सक्सेना बहुत ही रिनाउंड टीचर है और दिल्ली यूनिवर्सिटी में ये पढ़ाती हैं, ठीक है। और इन्होंने ये बुक लिखा था as a mother of a special child, my joy and sorrow. चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। Memorandum of understanding has signed between India and which country for agriculture and allied sector. जी हाँ, एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग अभी हाल में साइन की गई है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग का सिंपल मतलब होता है एग्रीमेंट साइन किया गया है इंडिया और किस कंट्री के साथ for agriculture and allied sector. तो वो साइन किया गया है फिजी के साथ। फिजी एक छोटी सी कंट्री है, उसके साथ साइन किया गया है एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चर में किस तरह से इंप्रूवमेंट लाया जाए इसके लिए डील किया गया है। और कौन साइन किए हैं? साइन किए हैं हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर। देखिए फिजी की बात की जाए तो वो कहाँ है? तो वो ऑस्ट्रेलिया से थोड़ा दूर और न्यूजीलैंड से भी थोड़ा दूर है फिजी। तो याद रखिए फिजी आइलैंड है।
चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। Ninth Asian ministerial energy round table conference को कौन सी कंट्री होस्ट करने वाली है? Ninth Asian ministerial energy round table conference, और इसे होस्ट करने वाली कंट्री है, जी हाँ, वो कंट्री है इंडिया। इंडिया होस्ट करने वाली है ninth Asian ministerial energy round table conference और, और ये अनाउंस किया गया है पेट्रोलियम मिनिस्टर धर्मेंद्र सिंह प्रधान के द्वारा। और आईईएफ यानी इंटरनेशनल एनर्जी फोरम का ये एक मीट है जो बहुत इंपॉर्टेंट मीट है, जिसका नाम है Asian ministerial energy round table conference. ये मीट बहुत इंपॉर्टेंट है और 2022 में इंडिया इसमें पार्टिसिपेट करने वाला है। उससे पहले 2018 में हुआ था जिसमें अबू धाबी ने होस्ट किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। एक एंटीबॉडी वायरस का डिस्कवर किया गया है अभी हाल में महाबलेश्वर केव, और ये जो वायरस है वो निकाला गया है बैट से। तो कौन सा वायरस है जल्दी से बताएं। वो वायरस है नीपा। जी हाँ, नीपा वायरस जो है वो महाबलेश्वर केव जो कि कहाँ है, महाराष्ट्र में है, वहाँ के बैट से निका निकाला गया है। नीपा वायरस के बारे में तो आप जानते ही होंगे, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। ये फ्रूट बैट जो होते हैं वो इसके कैरियर होते हैं और उससे वो ह्यूमन में ट्रांसमिट होता है। तो ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है, तो याद रखें महाबलेश्वर केव में अभी हाल में हमारे साइंटिस्ट ने इस पर काम किया है। और ये डिस्कवरी कहाँ की गई है, तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वीरोलॉजी कहाँ है, पुणे में है, और आईसीएमआर ने ये पूरा रिसर्च किया है। देखिए साइंस एंड टेक्नोलॉजी पार्ट को अच्छे से अंडरस्टैंड करने के लिए करंट अफेयर्स से ही कवर किया जा सकता है। ठीक है, तो नीपा वायरस कहाँ मिला है, तो वो मिला है महाबलेश्वर कैब के बैट में। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Pay on contact service recently launch by. Pay on contact service अभी हाल में लॉन्च किया गया है किस बैंक के द्वारा, तो वो बैंक है बैंक ऑफ, वो बैंक है कोटक महिंद्रा बैंक। जी हाँ, वो बैंक है कोटक महिंद्रा बैंक, और उसने लॉन्च किया है पे ऑन कॉन्टैक्ट सर्विस, यानी कि आप पेमेंट कर सकते हैं अपने कॉन्टैक्ट नंबर पे। जी हाँ, जैसे मान लीजिए आपका किसी से भी कॉन्टैक्ट नंबर है तो आप उस पर डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं। और ये सर्विस दे रहा है कौन सा बैंक, कोटक महिंद्रा बैंक। तो याद रखें। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। इफ्को एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसने अभी हाल में एग्रीमेंट किया है किस कंट्री के साथ ताकि वो वहाँ पे नैनो यूरिया फर्टिलाइजर प्लांट लगा सके। काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, आपको याद होगा इफ्को ने पहला नैनो यूरिया फर्टिलाइजर बनाया है। तो उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है कि इफ्को ने किस कंट्री में ये प्लांट सेटअप करने वाला है। तो ये सेटअप करने वाला है अर्जेंटीना में। देखिए इफ्को बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इफ्को एक इंडियन ऑर्गेनाइजेशन है। Indian farmer fertiliser corporation limited ने ये पहल ली है और पहला नैनो यूरिया लिक्विड फर्टिलाइजर बनाया है। ये एक लिक्विड फर्टिलाइजर है अच्छा, इफ्को के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, Indian farmer fertiliser corporation limited बना था 1967 में और इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। देखिए, इफ्को के बारे में जो बनाया है नया प्रोडक्ट, वर्ल्ड का पहला नैनो यूरिया फर्टिलाइजर, ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। क्यों? क्योंकि ये एक लिक्विड फर्टिलाइजर है। इससे क्या होगा, इससे सॉइल में ये इजली ऑब्जर्व हो जाएगा, फिर इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं रहेंगे, ठीक है। और ये कॉस्टली भी बहुत ज़्यादा नहीं है, चीप है। और जितना अमाउंट में फर्टिलाइजर देना पड़ता है किसी, अ, यू नो सॉइल में, उसके अमाउंट से कम देना पड़ेगा। तो ये अच्छा है क्योंकि कम भी देना पड़ेगा, लिक्विड भी है, इजली ऑब्जर्व भी हो जाएगा, कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है। चलिए आज का देखते हैं सवाल जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पैसेज एक्सरसाइज किस कंट्री के बीच में हुआ हो रहा है, इंडिया और किस कंट्री के बीच में पैसेज एक्सरसाइज? तो जल्दी से इसका आंसर दें और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें अगर आपने नहीं किया है। Thank you.